ऑनरेबल स्पीकर सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अभी जो बिल होम मिनिस्टर साहब पेश किए हैं, Telangana State Prevention of Touting and Malpractice Against the Tourist and Travellers Act 2021, बेशक बिल तो काफ़ी अच्छा है, हम इस बिल की तायीद करते हैं, मगर दो तीन चीज़ ये मुझे पूछने का आपसे ये है, जैसा आपने अभी कहा कि ये बिल गोवा में ऑलरेडी इंट्रोड्यूस हो चुका है लॉन्ग बैक, कर्नाटक में भी हुआ, दिल्ली में भी हुआ, तो क्या ये बिल इंट्रोड्यूस होने से पहले क्या था और बिल इंट्रोड्यूस होने के बाद अभी क्या पोजीशन है, क्या इसके ऊपर अपनी स्टेट गवर्नमेंट स्टडी करे क्या, ये एक मुझे जानना ज़रूरी है। और दूसरी चीज़ मैं आपके ज़रिए से मिनिस्टर साहब से ये पूछना चाह रहा हूँ, ये जो माल प्रैक्टिस बिल लेकर आए हैं, बिल तो बड़ा अच्छा है, मगर इसके ऊपर फ़र्ज़ करिए कोई टूरिस्ट या ट्रैवलर आएगा, अगर उन्हें फॉल्स कंप्लेंट देगा तो उसकी किस तरीके से आप इंक्वायरी करेंगे। सपोज अगर ये चीज़ मालूम हो गया तो आप सोचिए कि जितने भी टूरिस्ट आते, कई टूरिस्ट भी वाइट कॉलर क्रिमिनल्स भी होते हैं, उन लोग इसका बेनिफिट ना उठा ले। अगर बेनिफिट उठाएंगे तो अच्छे खासे तेलंगाना के आदमी को डिफेम करने का भी चांस है। तो इसके ऊपर आप किस तरीके से किस तरीके से इंक्वायरी करेंगे, इसके ऊपर भी खुलासा करना चाहिए। हम इस बिल की तायीद करते हैं, मगर इस बिल की तायीद के साथ साथ यहाँ के लोकल्स को कोई प्रॉब्लम नहीं होना, उसमें भी आप देखिए, आपने कहा कि बेशक specially airport, railway station, bus stand, markets और दूसरी जगह के ऊपर जो जो चीज़ें होती है उसके ऊपर आप कंट्रोल करना चाहते हैं, तो बेशक आप कंट्रोल करिए, मगर हम ये चाहते हैं कि इसकी मुकम्मल तहकीकात करने के बाद ही आप इसको अगर केस बुक करेंगे तो वो बेहतर रहेगा। हम इसकी बिल की तायीद करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।
स्पीकर साहब, मैं जाफ़र हुसैन साहब और श्रीधर बाबू साहब का और राजा सिंह साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जो बिल की तायीद कर रहे हैं। यकीनन ये बिल पेश करने से पहले हमारे ऑफिसरों ने बहुत सोचा, बहुत इसके बारे में गौर किया, बहुत डिस्कशन किया। जहाँ पर इससे पहले बिल नहीं था, बिल आने के बाद वहाँ क्या-क्या फ़वाइद हुए, टूरिस्टों के लिए क्या सहूलतें मिली, टूरिज़्म किस तरह बढ़ा, उस पर ख़ास तवज्जो दी गई। और हमारे जैसा जाफ़र हुसैन साहब ने कहा कि हम भी यही चाहते हैं कि टूरिस्ट की वजह से कोई रॉन्ग कंप्लेन ना हो और किसी वजह से हमारे शहरी को नुकसान ना हो। जो हमारे लोग कामकाज करते हैं या टैक्सी चलाते हैं या जो भी गाइड का काम करते हैं, किसी वजह से भी हम उनकी भी बहुत हिफाजत करेंगे। टूरिज़्म डेवलप करने के लिए चूँकि अदर स्टेट में कानून लाने के बाद से काफ़ी फ़ायदा पहुँचा है, हमारी स्टेट में भी टूरिस्ट को हिफाजत होना है, टूरिस्ट जो आते हैं और उनको सही तरीके से जो हिसाब से वो लोग काम करना चाहते हैं अपनी मर्जी से कर सकें, ये हमारी कोशिश है और इसके बारे में बहुत एहतियात किया जाएगा। और ज़रूर हमारे हायर ऑफिसर भी ऐसा नहीं है कि कोई भी कांस्टेबल या जमेदार पकड़ कर केस बुक करे, हमारे इंस्पेक्टर लेवल तक या सब इंस्पेक्टर लेवल तक उसकी जानकारी लेने के बाद, रिपोर्ट देने के बाद ही केस बुक किया जाएगा।